हे गाइस, तो कैसे आप सब, आप सबका स्वागत है At Mix में। आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन करने वाले हैं, वो है डॉग के अगर Hair fall ज़्यादा होता हो, साथ साथ उसको स्किन प्रॉब्लम्स भी हो रही हो, तो उसके लिए क्या करें, किन फूड्स को अवॉइड करना चाहिए, सब कुछ आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू हो तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि क्यों स्किन प्रॉब्लम्स होती है dog breed को। तो अगर आपका dog breed पानी में ज़्यादा बैठता है या फिर कोई भेज वाली जगह पे ज़्यादा बैठता हो, इसके कारण डॉग की जो स्किन प्रॉब्लम्स है वो स्टार्ट हो जाती है ज़्यादातर में। उसके बॉडी पे जो रेड स्पॉट्स आपको ज़रूर से देखने को मिलेंगे अगर स्किन प्रॉब्लम स्टार्ट हो रहा हो तो। सेकेंडली, अगर आपका dog breed किसी और dog breed के साथ ज़्यादा रहता हो जिसे स्किन प्रॉब्लम हो, तो उसके चलते भी डॉग को स्किन प्रॉब्लम हो सकती है। साथ साथ ज़्यादा घास यानी जो ग्रास होती है उसमें डॉग को पस-, बैठना ज़्यादा पसंद होता है, तो ज़्यादा घास में बैठने के चलते भी स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती है। उसके अंदर उधर कोई इंसेक्ट्स होते हो, साथ साथ टिक्स जो देखने को मिलते हैं dog breed में, उनके कारण डॉग्स में स्किन प्रॉब्लम्स होती है। तो सॉल्यूशन आपको इसका यही है कि ज़्यादातर उसे अगर किसी और dog breed को स्किन इन्फेक्शन हो तो उसके साथ कम से कम जाने दे। साथ साथ अगर घर में पानी वाली जगह पे बैठते हो तो उसे बंद करने की कोशिश करें, या फिर कहीं लीकेज हो रहा है जहाँ पे पानी होता है और जहाँ पे डॉग जाके बैठता है तो उस लीकेज को रोकने की कोशिश कीजिए। और आप सोच रहे होंगे कि पानी में नहीं बैठता तो भी स्किन प्रॉब्लम्स हो रही है, बार बार दूसरे डॉग के साथ भी नहीं जाता। तो अगर आपके डॉग की बॉडी में टिक्स ज़्यादा होते हैं तो उसके चलते भी स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती है, क्योंकि डॉग्स में जो स्किन में टिक्स आपको देखने को मिलते ही होंगे। तो अगर आप उसकी जो सॉल्यूशन नहीं करते यानी टिक्स जो है वो वैसे ही रहने देते, उसके चलते डॉग की स्किन काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती है और इसी के चलते वो टिक्स बढ़ते रहते हैं और साथ साथ जो डॉग में स्किन इन्फेक्शन है वो भी बढ़ता रहता है। इसलिए अगर आपका dog breed में अगर आपको रेड स्पॉट दिखे, टिक्स दिखे, इनके इनिशियल स्टेज पे ही आप डॉक्टर को मिल लीजिए। वो जो पाउडर या फिर कुछ भी प्रोवाइड करेंगे वो ज़रूर से कंप्लीट कीजिए। कोर्स जो होता है डॉग की स्किन प्रॉब्लम का वो ज़रूर से कंप्लीट कीजिए, क्योंकि भले ही आप अगर दस दिन का कोर्स और आठ दिन करो, दो दिन के वजह से भी वापस स्किन इन्फेक्शन चालू हो सकता है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें याद रहे, मेडिसिन्स और जो भी क्रीम देंगे मेडिसिन्स लगाने के लिए वो टाइम टू टाइम उसको देना ज़रूरी है, क्योंकि एक दिन अगर आप नहीं देते तो उसके चलते वो प्रॉब्लम्स वापस आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। स्किन इन्फेक्शन में ये भी मे भी रीज़न हो सकता है कि अगर उसके मदर फादर को कोई प्रॉब्लम हो स्किन की तो उसके चलते पप्पी को भी आ जाती है, ये एक रीज़न हो सकता है। साथ साथ वेदर चेंज के कारण भी कई बार जो स्किन इन्फेक्शन है वो डॉग में देखने को मिलता है। इसका बेस्ट सॉल्यूशन है, अगर आपको इनिशियल स्टेज पे दिख जाए तो तभी आप चले जाइए, वरना आप में इसको ज़्यादा पैसे भी खर्च होंगे, मेडिसिन्स भी ज़्यादा जाएगी और आपके डॉग को प्रॉब्लम भी होगी। ये बात हुई स्किन प्रॉब्लम्स की। अब बात करते हैं हम कि dog breed की Hair fall आपको ज़्यादा देखने मिल रहा हो, तो इस वीडियो में मैं आपको Hair fall के ऊपर ज़्यादा फोकस करते हुए उसमें क्या खाना देने के कारण Hair fall हो सकता है वो भी बताने वाला हूँ। तो Hair fall होता क्यों है? Hair fall अगर आपके dog breed में ज़्यादा सोडियम हो जाती है, सोडियम की जो मात्रा होती है वो ज़्यादा होती है आपके dog breed में, बॉडी में, तो उसके चलते Hair fall स्टार्ट हो सकता है। और Hair fall स्टार्ट होते ही कई बार डिफरेंट टाइप्स के Hair fall होते हैं। अगर कुछ चीज़ों में ईची स्किन हो जाती है और कई कई जगह से ही Hair fall होना स्टार्ट होता है, कुछ में सारे बाल जाते हैं, ऐसे अलग अलग Hair fall होते हैं। तो अगर आपके dog breed में Hair fall देखने को मिलता है तो आपको ये चीज़ें ज़रूर करनी चाहिए। सबसे पहला जो फूड याद रखना आपको कि नहीं देना है वो है सॉल्ट। सॉल्ट एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है हमारे फूड के लिए, लेकिन अगर उसे ज़रूरत से ज़्यादा देने लगते हैं तो उसके चलते dog breed में प्रॉब्लम्स होती है। साथ साथ उनका जो स्किन के हेयर फॉल्स है वो ज़्यादा गिरना स्टार्ट हो जाता है। सॉल्ट के साथ साथ शुगर, अगर अपने dog breed को आप ज़्यादा शुगर भी दे रहे हो तो उसके चलते भी Hair fall काफ़ी जल्दी स्टार्ट हो जाता है और शुगर देने के कारण एलर्जीज भी आ सकती है dog breed में। तो ये चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि उसे शुगर ना दे ज़्यादा। अगर डॉग की बॉडी पे एलर्जीज ज़्यादा देखने को मिल रही हो तो आप ध्यान दीजिए कि आप अपने dog breed को कॉर्न तो नहीं दे रहे, जो स्वीट कॉर्न आता है या फिर कॉर्न बोल सकते हैं आप, अगर आप वो दे रहे हो तो उसे भी तुरंत बंद कर दीजिए, अपने dog breed को देना नहीं है वो ज़्यादा। उसके चलते dog breed में प्रॉब्लम्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, वो डॉग के लिए अच्छा नहीं होता। एक और, अगर आप घर का खाना देते हो dog breed को ज़्यादातर, जैसे छाछ के साथ और दही के साथ रोटी देते हो, तो रोटी में जैसे आपको पता होगा कि नमक भी डालते हैं जब उसे बनाते हैं तब, तो घर में जो भी बना रहा है उसे बता दीजिए कि जो डॉग के लिए आप बनाओगे रोटी उसमें नमक काफ़ी कम डाले। चॉकलेट्स आपको dog breed को देनी नहीं है, स्पाइसी फूड्स भी नहीं देने हैं, इसके चलते dog breed में Hair fall काफ़ी जल्दी स्टार्ट हो जाता है। साथ साथ ओनियन, डेट्स आते हैं, वो सब भी आप अपने dog breed को बिल्कुल ना दें। अगर इनमें से कुछ भी देना अगर आप स्टार्ट रख रहे हो तो इसके चलते dog breed की Hair fall की प्रॉब्लम आ सकती है। अगर मिल्क देते हो dog breed को तो इसके चलते भी dog breed में एलर्जी के साथ साथ उसका डाइजेस्टिव सिस्टम में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो ध्यान रहे ये जो फूड्स मैं बता रहा हूँ वो अपने dog breed को बिल्कुल ना दे, इससे आपके dog breed को काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, उसकी जो हेल्थ वाइज कंडीशन है वो भी अच्छी होगी अगर आप इसे देते नहीं हो तो। बात करें नॉनवेज में, कई सारे लोग को नॉनवेज देते हैं अपने dog breed को, तो अगर आप उसे दे रहे हो तो हमेशा याद रहे रॉ मीट आपको देना नहीं, यानी कच्चा मांस आपको बिल्कुल नहीं देना है। साथ साथ जो एग भी होते हैं उसे भी कच्चा नहीं देना है। अगर आप उसे देना चाहते हो तो बॉईल करके दीजिए, और मीट बिल्कुल कच्चा नहीं देना है, उसे आप बॉईल करके दे सकते हो अपने dog breed को। तो अगर इन सब फूड को आप अवॉइड करते हो तो ज़रूर से आपकी dog breed की जो Hair fall की प्रॉब्लम है काफ़ी ज़्यादा कम होगी, साथ साथ आपकी dog breed में एलर्जीज देखने को नहीं मिलेगी। ये काफ़ी शॉर्ट वीडियो बनाई जिसमें मैंने दो टॉपिक कवर कर लिए और आपको मेन मेन थिंग्स जो है वो बता दी। अगर आप चाहते हैं कि इनकी सेपरेटली वीडियो बनाऊँ अलग अलग से जिससे आपको फुल डिटेल मिले तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आपको ये वीडियो कैसी लगी ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पे न्यू हो तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं, और बेल आइकन को ऑन करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.